हेलो गाइज वेलकम बैक वित अनाधर वीडियो आज की इस वीडियो में हम एंबॉक्स और रिव्यू करने वाले यह रेड केयर का कोमेट 7.1 तो चलो सबसे पहले अनबॉक्स कर लेते हैं तो आप बोक्स पे देख सकते हो हर जगे रेड गेर लिखा हुआ है और कोमेट 7.1 ल खावा है और इनके सोशल मीडिया वगेरा दे रखे हैं और अगर आप इसके बेक साइट पर देखोगे तो टोड़े टेक्निकल स्पेक्स दे रखे हैं जो कि आप देख सकते हो और यहां पे MRP लिखी वी है जो कुछ 3,000 रुपे हैं और MRP बिलकुल इस MRP मत जाना क्योंकि इसके औरिजनल प्राइस दोजार के अंदर है सेल में कभी-कभी 1700 का मिल जाता है और यह जो है रेट गेर का लेटेस्ट वर्जन है और इससे पहले जो आया था वह था रेट गेर का कोस्मो 7.1 मुझे पता है कि आप लोगों में से बहुत लोगों को कन्फूजन होगा कि रे बीच में बता दूँगा या फिर एंड में बता दूँगा तो आप वीडियो देखते रहो अन्बोक्सिंग कर लेते हैं पहले इसकी इसके साथ बोक्स में क्या-क्या है और कैसी क्वालिटी एस हेडफोन की वह भी मैं आपको बता हूँगा क्योंकि यह जो हेड़फोन है म मैंने पहले ही रिकोड कर ली जब मैं लाया था यह एड़फोन इनकी अन्बोक्सिंग वीडियो मैंने पहले ही बना ली थी और वोईस ओवर और वीडियो में आप बना रहा हूँ करीब एक महीने बात तो आपको इसका एक महीने का यूज करने के बाद भी मैं आपको रिव जोजने करने वाले क्योंकि आजकल कुछ भी जो भी ड्राइवर्स वगरा है सोफ्ट्वेर वगरा हम ओनलाइन कर लेते हैं डाउनलोड या फिर बहुत सारे ड्राइवर्स तो अटोमेटिक लिए अपडेट भी हो जाते हैं तो यह रख देते हैं बोक्स साइड में अभी हम न्लाइन कंट्रोल्रे वो मुझे दिखनी जाए क्यूकि इन लाइन कंट्रोलर जो वर व्युक्षिक वज़से केबल भारी हो जाती है और ठोड़ी मैंच करने में प्रोब्लम आती है तो यहëं केबल्, काफी ह。समें इन लदे में कंट्रोलर है और यह इसका माईक है जिसमे 6 घंटे लिएग तो बैल इसके अबकिन ने बाटप उन न्हीन करते हो और लिए इसकी देख्षाइनिंग आप देख सकते होग्ठाइब बंटन इनों ने दे रखे जो कि याप आप कि यूस कर सकते हो वॉल्यूम आप डाउन करने के लिए यहाप एक और मूंटें कर सकते हो चाहद LED कंट्रोल्law और इस पहले को हम प्लग कर लेते हैं प्लग करने के बाद देखते हैं लेड के असे काम कर्ती और इसका माइक वगईरा भी टेस्ट करके कि देखते हैं जैसे से हमने इसको प्लग किया USB से तो आप देख सकते हो इस तरह की LED इसमें चल रही है और इसका माइक जो है एक बार में ऐसे म्यूट कर सकते हो इस बटन से एक बार बटन दबाना जिससे माइक ओन ओफ कर सकते हो और LED चेंज करने के लिए आप इस बटन को होल्ड करके रखोगे इसकी लाइट जो है चेंज होएगी आप एसे होल्ड करोगे तो चेंज होती रहेगी और लास्ट में एक ओफ भी करने का है जिससे आप LED को ओफ भी कर सकते हो तो यही था इसमें LED का सीन बाकि आप इसको ड्राइवर वगेरा कोई मैंने कुछ अपडेट नहीं किया मतलब ब आप बताता हूँ कि यह गेमिंग एड़ ऑने तो गेमिंग के लिए बेस्त है क्योंकि एक महीने से में यूज 만들어 चुका हूं कि लिए बीस्ति है से 1.1 सौरांडरिंग साइथ अगर आप मियूजिक के लिए बात करोpowered की म्यूजिक के लिए कैसा है तो म्यूजिक के लिए एकается है दो मतलब ठीक बोलूँगा क्योंकि cette粵 के लिए मैं बात कुरूंगा विए मिमङं के लिए बात करें तो मतलब आप साउंड प्ता कर सकते हो राइट लेफ्ट व यूपर नीचे किस तरह से बंदा रहा है जो भी फोट स्टेप वगेरा तो अच्छ आपको सुनाई देगा और दूसरी चीज कि आप इसको फोन पर कनेक्ट कर सकते हो यानि तो जैसा कि मैं आपको फोन पर भी बता देता हो कि एक OTG जैसे कि अभी मेरे सामने यह OTG से आप इसको कनेक्ट कर सकते हो और बिल्कुल यह काम करेगा OTG के साथ आप इसमें मतलब माइक भी इसका यूज कर सकते हो डिरेक्ली इसका माइक भी यूज होता है OTG के साथ कनेक्ट कर लोगे तो माइक भी यूज होगा और दूसरी चीज अगर आप इसको फोन में यूज कर देता हो इसकी voice की इसका जो microphone है उससे केसी voice record होती है तो अभी जो आप आवाज सुन रहे हो इसके microphone का वाज है इसमें कोई भी effect वगेरा या कुछ भी suppression, noise suppression कुछ भी use निक इया है जो इसके microphone से record हो रहा है वो normal voice मैं आपको सुना रहा हूँ कि यह AC आवा जिससे आती है इसके microphone से तो अब आपको decide करना है कि कैसा है और दूसरी चीज यह मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यह 6-7 गंटे अगर आप इस पर gaming करते हो तो बिल्कुल comfortable लगता है क्योंकि यह बहुत हलका सा headphone है जैसे कि Red Gear Cosmos 7.1 की बात करें तो थोड़ा भारी भारी सा headphone है अगर आप 6-7 गंटे या 8 गंटे तक gaming करते हो तो आपके मतलब सरदर्द या फिर pain होने लगता है कान में तो वो सब problem इसमें नहीं आने वाली क्योंकि मैं एक महीने से यूज़ कर रहा हूँ और मतलब रोज मैं 7-8 गंटे gaming करता हो यह headphone पेंट के तो बहुत comfortable है क्योंकि over the year जो इसके air cup से वो use होते है तो long time gaming के लिए आप ये वाला ले सकते हो headphone क्योंकि Cosmo 7.1 है जो काफी थोड़ा भारी भारी सा है और आपके उपर है अब दोनों में से कौन सा आपको खरीदना है मेरे इसाब से comment 7.1 ज्यादा अच्छा है कुछ technical वीडियो मैंने देखे है चैनल टेकनिकल चैनल पे जहाँ पर बता रहे हैं क्योंकि Cosmo 7.1 ज्यादा अच्छा है पर मेरे इसाब से यह वाला ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि हम गेमिंग करते हैं और इसके अलावा रेड़ गेर का एक और headphone थंडर भी तो उससे बेटर तो जरूर मैं बोलूंगा क्योंकि वह तो कुछ जादे ही मतलब ज्यादा आप गेमिंग करोगे 6-7 घंटे तो वह बहुत बेकार है उसके लिए आप मतलब में बिल्कुल भी रिकमेंट नहीं करूंगा क्या आप वह वाला headphone लो और आप चाहो तो Cosmo 7.1 भी ले सकते हो पर वह थोड़ा भार ही रहता है अगर आप कम गेमिंग करते हो 2-3 घंटे तो आप व पूला आप कर दो कि लिए लेगंग कर दो कि एक है याप वह पर प्या वोड़ा आप ज सकते हो आप बिल्वा कर वह वह बहुत दो RICHARD को कर आप पर वह बहुत आप इसनाझ सम्वेंगा करने नहीं कर दो